राजधानी लखनऊ से सटे सीतापुर जिले में विधानसभा की सभी नौ सीटों पर छत्रपों के बीच रोचक मुकाबले का परिदृश्य साफ दिखने लगा है। इन छत्रपों में कोई मौजूदा विधायक है तो कोई पूर्व विधायक या पूर्व मंत्री है। दो सीटों पर तो बागी भी चुनावी सरगर्मी बढ़ा रहे हैं। सत्तारूढ़ भाजपा के सामने अपना पिछला प्रदर्शन दोहराने की चुनौती है तो सपा समेत अन्य दल खुद को ज्यादा ताकतवर साबित करने के लिए संघर्षरत हैं। जिले में चौथे चरण में 23 फरवरी को मतदान होना है। भाजपा ने लंबे समय बाद वर्ष 2017 के चुनाव में जिले में शानदार प्रदर्शन किया था। वहां नौ में से सात सीटें, जिसमें सदर, महोली, हरगांव, बिस्वा, स्योता, मिश्रिख व लहरपुर पर कमल खिलाने में सफल हो गई थी, जबकि सपा बसपा को एक एक सीट से संतोष करना पड़ा था। सपा ने महमूदाबाद तो बसपा ने सिधौली सीट पर जीत दर्ज की थी। इस बार चुनाव में सपा सभी सीटों पर मुख्य मुकाबले में है। कुछ सीटों पर त्रिकोणीय संघर्ष भी दिख रहा है। इससे पहले वर्ष 2012 के चुनाव में सपा ने सात सीटों, जिसमें सदर, मिश्रिख, महोली, स्योता, बिस्वा, महमूदाबाद व सिधौली पर कब्जा जमाया था। हरगांव व लहरपुर सीट बसपा के खाते में गई थी, जबकि भाजपा का खाता भी नहीं खुल पाया था। सीतापुर की बात अगर कर ली जाए कि सीतापुर सदर में किसका प्रचंड जीत की आशंका है या कौन जीतेगा, तो सीतापुर सदर सीट पर भाजपा ने नया प्रयोग किया है, तो सपा ने आजमाए हुए चेहरे पर दांव लगाया है। भाजपा ने राकेश राठौर गुरु को मैदान में उतारा है, तो सपा ने पूर्व विधायक एवं नगर पालिका के चेयरमैन राधेश्याम जायसवाल, बसपा ने खुर्शीद अंसारी व कांग्रेस ने शमीना शफीक को प्रत्याशी बनाया है। यहां भाजपा की दिक्कत यह है कि वर्ष 2017 में उसके टिकट पर चुनाव जीतने वाले राकेश राठौर चुनाव से पहले ही बागी होकर सपा में चले गए, तो टिकट वितरण के बाद उसके नेता साकेत मिश्रा बगावत करके निर्दल चुनाव मैदान में आ गए थे। हालांकि निवर्तमान विधायक राकेश राठौर को सपा ने भी टिकट नहीं दिया था। राकेश राठौर ने 20 साल बाद ये सीट भाजपा की झोली में डाली थी। हालांकि भाजपा के प्रदेश अध्यक्ष रह चुके राजेंद्र कुमार गुप्ता यहां से छह बार विधायक रह रहे विधायक रहे हैं। इसी तरह सपा प्रत्याशी राधेश्याम जायसवाल भी चार बार विधायक रह चुके हैं। महोली सीट की बात कर ली जाए तो महोली सीट पर भाजपा ने अपने मौजूदा विधायक शशांक त्रिवेदी को ही मैदान में उतारा है, तो सपा ने उनके मुकाबले में पूर्व विधायक अनूप गुप्ता, बसपा ने डॉक्टर आरपी वर्मा व कांग्रेस ने आशीष मिश्रा को प्रत्याशी बनाया है। अनूप गुप्ता वर्ष 2012 में सपा से ही विधायक बने थे, लेकिन पिछला चुनाव वो मात्र 3717 मतों के अंतर से हार गए थे। इस बार भी मुकाबला भाजपा व सपा के बीच माना जा रहा है। लहरपुर की बात कर लें तो लहरपुर सीट पर भाजपा ने अपने मौजूदा विधायक सुनील वर्मा को ही फिर से मैदान में उतारा है। पिछले चुनाव में उन्होंने बसपा प्रत्याशी रहे पूर्व विधायक मोहम्मद जसमीर अंसारी को 9118 मतों के अंतर से हराया था। अंसारी वर्ष 2012 व 2007 के चुनाव में बसपा के टिकट पर चुनाव जीतने में सफल रहे थे। बसपा ने इस बार मोहम्मद जुनैद अंसारी, सपा ने पूर्व विधायक अनिल वर्मा व कांग्रेस ने अनुपमा द्विवेदी को मैदान में उतारा है। अनिल वर्मा पूर्व में तीन बार सपा से ही विधायक रह चुके हैं। चुनाव में भाजपा व सपा के बीच सीधा मुकाबला होने की संभावना जताई जा रही है। बिस्वा की बात करें तो बिस्वा सीट से भाजपा ने अपने विधायक महेंद्र सिंह यादव की जगह पूर्व विधायक निर्मल वर्मा को मैदान में उतारा है। महेंद्र सिंह ने वर्ष 2017 में सपा के प्रत्याशी अफजाल कौसर को 10,235 मतों के अंतर से हराया था। तब सपा ने अपने तत्कालीन विधायक रामपाल यादव का टिकट काटकर कौसर को मैदान में उतारा था। चुनाव में निर्मल वर्मा बसपा प्रत्याशी के रूप में तीसरे नंबर पे थे, जबकि 2007 के चुनाव में वो बसपा के टिकट पर मैदान में विधायक चुने गए थे। अफजाल कौसर इस बार भी सपा प्रत्याशी के रूप में मैदान में है। बसपा ने हासिम अली व कांग्रेस ने वंदना भार्गव को मैदान में उतारा है। इस सीट पर भाजपा के बागी सलील सेठ निर्दलीय चुनाव लड़ रहे हैं। अब बात करते हैं कि सेवता का क्या माहौल है। तो सेवता में सीट पर भाजपा ने अपने मौजूदा विधायक ज्ञान तिवारी को ही फिर से मैदान में उतारा है। वर्ष 2017 में ज्ञान तिवारी ने बसपा के मोहम्मद नासिम को तैतालीस हजार छह सौ उनसठ मतों के अंतर से हरा दिया था। इस बार सपा ने पूर्व विधायक महेंद्र कुमार सिंह झीन बाबू, बसपा ने आशीष प्रताप सिंह व कांग्रेस ने डॉक्टर विजयनाथ अवस्थी को प्रत्याशी बनाया है। झीन बाबू चार बार विधायक रह चुके हैं। चुनाव में कांटे की टक्कर की संभावना है। महमूदाबाद की बात करें तो महमूदाबाद सीट पर इस बार भी परंपरागत प्रतिद्वंदी आमने सामने हैं। वर्ष 2017 में सपा के नरेंद्र सिंह वर्मा ने भाजपा की आशा मौर्य को 1906 मतों के अंतर से हरा दिया था। इस बार भी नरेंद्र सिंह वर्मा सपा व आशा वर्मा भाजपा प्रत्याशी के रूप में चुनाव मैदान में हैं। नरेंद्र सिंह वर्मा वर्ष 2002 से लगातार विधायक हैं। इससे पहले भी वो उन्नीस सौ इक्यानवे व उन्नीस सौ तिरानवे में विधायक रह चुके हैं। बसपा ने यहां से मीसम अम्मा रिजवी व कांग्रेस ने उषा वर्मा को मैदान में उतारा है। हरगांव की बात करें तो हरगांव सुरक्षित सीट पर इस बार का मुकाबला भी परंपरागत प्रतिद्वंदियों के बीच में ही है। वर्ष 2017 में भाजपा के सुरेश राही ने बसपा के रामहेत भारती को चौवालीस हजार नौ सौ पंचानवे के भारी मतों के अंतर से हराया था। पूर्व विधायक रामहेत भारती इस बार सपा प्रत्याशी के रूप में भाजपा प्रत्याशी सुरेश राही के सामने हैं। वो पूर्व में तीन बार बसपा से भी विधायक रह चुके हैं। इस बार बसपा ने यहां से रानू चौधरी व कांग्रेस ने डॉक्टर ममता वर्मा को उम्मीदवार बनाया है। सिधौली की बात करें तो सिधौली सुरक्षित सीट पर चुनावी परिदृश्य खासा दिलचस्प है। वर्ष 2017 में डॉक्टर हर वर्ष 2017 में डॉक्टर हरगोविंद भार्गव ने बसपा प्रत्याशी के रूप में सपा के मनीष रावत को 2510 मतों के अंतर से हरा दिया था। डॉक्टर भार्गव इस बार सपा प्रत्याशी के रूप में चुनाव मैदान में हैं, तो वहीं पर मनीष रावत को भाजपा ने अपना प्रत्याशी बना दिया है। बसपा ने यहां से डॉक्टर पुष्पेंद्र पासी व कांग्रेस ने कमल कमला रावत को उम्मीदवार बनाया है। डॉक्टर भार्गव वर्ष 2007 में भी बसपा से विधायक रहे हैं, तो मनीष रावत वर्ष 2012 में सपा से विधायक रहे हैं। मिश्रिख की बात करें तो मिश्रिख में मिश्रिख सीट पर भाजपा ने अपने मौजूदा विधायक रामकृष्ण भार्गव को ही फिर से मैदान में उतारा है। रामकृष्ण भार्गव ने वर्ष 2017 में बसपा के मनीष कुमार रावत को बीस हजार छह सौ बहत्तर भारी मतों के अंतर से हराया था। बसपा ने इस बार इंजीनियर श्याम किशोर को प्रत्याशी बनाया है, तो सपा ने यह सीट अपने सहयोगी दल सुभासपा को दे दी है। सुभासपा ने इस सीट से मनोज राजवंशी को और कांग्रेस ने सुभाष राजवंशी को मैदान में उतारा है। वर्ष 2012 में इस सीट से सपा के रामपाल राजवंशी विजेता रहे थे। तो यह था सीतापुर का चुनावी परिदृश्य। सीतापुर में किसका और कितना जोर है, कहां पर किसकी कांटे की टक्कर है, हम आपको दिखा रहे थे KPPN news channel के माध्यम से। फिर मुलाकात होती है एक अगले वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।